हेलो एवर्यवन वेल्कम बैक टो मैं चैनल वंस अगेन सो मैं पंकाज कुमार इसी वीडियो में आपको एक्स्प्लेइन करने वाला हूं कोड़ फोर्स एजिक्षिनल राउंड 136 डेटर फोर्ट टू का सेकेंड प्रॉब्लम जिसका नाम है एरे रिकवरी ओके सो इसी कॉंट जो डेटर अगरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्स्क्राब कर लें को के तो संकेंड कंशन का भी बिढ़ चित्तर में बढ़े हैं तो बढ़ए हैं तो बढ़िए दिन को बढ़े हैं इसफ यहाहां पर दिए हूं यहां पर नन निगेटिव को बोल्ड किया है तो आप इस चीज इसको निगेटिव हैं इसको क्या यह पर ऩॉल्ट करेंगा ओके तो आपका एरे है जिसमें सारे इलेमेंट क्या हैं निगेटिव हैं इन्टीजर हैं और आपने क्या कि अलग ही एरे बना दी का जो कि यह फॉर्मुला को फॉलो कर रहा है आप फॉर्मुला क्या है कि पहला element जागे डीवन सेकेंड एलिमेंट के साथ क्या हो रहा पहले वाले अब यह दो 1138 है मालो तो आपने इसको चेंज किया 1025 आया लेकिन आप 1138 को भूला जाओ अब मैंने बोला कि 1025 से अब बापिस 1138 आपको कंस्ट्रक्ट करना तो वही चीज है कि अगर आपको एरे को कंस्ट्री स्टूर करना है इस डी वाले एरे से तो बताओ कि एक ही एरे हुआ यह मल्टिपल एरे होगा अगर मल्टिपल होगा तो माइनस बनकरके बता लिकोगे तो पता चल जाएगा कि मल्टिपल एयरे है की और एक ही आप यहां पे एक लाइन है इट कैनि उन्ट करना फ्री और एक लिए यह लाइन यह लाइन यह लाइन इंपोर्टेंट यह दोनु जो मैं वो इंपोर्टेंट इतना ही अब पहली यह प्रूफ करो इस क्यों के लिए कि at least one suitable array ही क्यों इसमें हो गई होगा मतलब मैंने पढ़ा तो मुझे लगा माइनस वन हो गया अगर और अगर ऐसा हो कि कोई ना हो तो फिर इस लाइन को पढ़ा और मैं पहले उसको सोचा कि यार ऐसा ही क्यों है कि हमेशा एक अंसर आपके पास exist होगा इसको जैसे मैंने सोच सॉलूशन मिल गया ठीक है अब आते हैं इस क्वेश्चन को आपने पढ़ लिया समझ लिया अब क्वेश्चन को ब्रेक्डाउन करते हैं पहला चीज जो मैंने बोला है थिंग्स किप इन माइंड किप इन माइंड एक क्वेश्चन काफी अच्छा लगा मुझे इस यह पर आपको हिंट मैंने बोला था कि नन निगेटिव एलेमेंट एलेमेंट तो आपको मैंने बोला और दूसरा एट लिस्ट वन अंसर वन एरे कि विल य देयर तो यह आपका होगा ही होगा क्यों यह दोनों चीज ठीक है देखो इस चीज़ को ध्यान में रखना है, आप बाते हैं, आगे हैं, लेट सपोज कि आयरे आपका A है दो ही एलमेंट का भी है, A1 और A2, ठीक है, अभी दो एलमेंट का है कहरे मैंने लिया, और आपका आप D बनाते हैं, तो D क्या बनेगा, D as it is A1 बनेगा, और यहाँ पर होगा, A1 और यह A1-A2 ठीक है, और यही प्रोब्लम है, आपको होगा हर बार क्या होगा, हर एक एलमेंट के लिए, दो-दो पॉसिबिलिटीज होगी, तो आपको जैसे आप चाहोगे तो यह एक सिंपली, आपके दिमाग में जो बनदा होगा, सिंपली ऐसे सोच होगे, तो यह फिर से क्या होगा, थार्ड एलमेंट के लिए, कर एक से diff cut रेक पर क्या होगा, यहां पर फिर से इस के लिए 2 पॉसिलिटीज निकलेगी, और इस तरफ फालता चला जागा त्री, जैक की आपको थो फट्रमेंट करना ह्यां, जो 1 तो अब ठीक है माना कि यहां पर constraint थोड़े चोटे हैं बट आप इस वे में इसको चेक नहीं कर पाओ गया और काफी टेपिकल भी होगा यहां पर बहुत सिंपल बहुत तेजी है जिसमें आपको जादा नहीं सोचना बस सही बे में जाने के ज़रुत है नहीं तो इस question में कुछ नहीं है देखो अगर यह है possibilities यह दोनों तो इस चीज को पहले पहले ट्री वाला जो मैंने बताया ठीक है रहने देते हैं विजुलाइज करने के लिए आपको यहीं पढ़ेगा अच्छा रहेगा कि इस वे में जाने से फर्क्या पढ़ने वाला या इसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं देख सकते हैं ठीक है तो देखो यहां पर डी के लिए दो सुरी यह एक टू यह ना है कि यह होगा एक टू इकॉल टू एवन प्लस टी तो सिंपल सी बात यह हो गई कि एटू के लिए दो पॉसिबिलिटी एवन प्लस डी और एवन माइनस टी ठीक अब देखो आपको दिया हुआ है कि जो डी है उसका फर्स्ट एलेमेंट एज इस आप इसको एरे के अलेमेंट समझो या दी के अलेमेंट समझो एक चीज़े तो आपका जो एबन रहा होगा ऐसा है यह जो बन रहा होगा उसका आपका फर्स्ट एलेमेंट एवन मिल चुका अध्यो कि क्या है नन निगेटिव अब यहां से खुलेगा पूल जो मैं बोलना ठाथ अननीकेटिव होगा है अब एननीकेटिव इस से चुझा एपको इससे जरुझा रहा है यहां पर इक गई है अब उससपी जड़ा ध्यान दो को रहते हैं नगदा से इस पर देखो यहई ड्यक्या है डी आई इाई माइनस यूद देखना यहां पर डी लिवी直纍रश बूब्ड से यह क्या होगा कि तो यहां से मुझे क्या मिला कि यह जडी हर वो भी नहीं उन्हें today मुझे जर्वत है वो भी निगेटिव होना चाहिए तो यहां पर देख हो अगर हम A2 के लिए के लिए बात कर रहे हैं अब disponible होगा गारो आपको जो final eous ऊपर मिलेगा वह भी मिलेगा अभी इस पर लिए इस वाले पॉइंट पर आता है इस को non-negative मिला a2 similarly a3 के लिए दो ही चांस होगा a2 प्लस d और a2-d बात कर रहा है यह d1 है इसमें भी यह क्या होगा यह non-negative चुकी यहां से आ रहा क्यों यह a2 a1 plus d1 यह हमेशा एक ने एक possibility आपको non-negative मिलेगा और यह d2 already non-negative है तो इससे क्या होगा a3 भी आपको मिल जाएगा non-negative अब आप समझों यह क्या हो रहा वन प्लस टू हमेशा non-negative होगा यह में कहना चारो तो ऐसे ही चला यह पॉजिटिव नंबर या तो क्या समझे कि एक solution यह वाला जो रास्ता है प्लस डी वाले के साथ हर एक पूजिशन पर जाएगे तो आपका एक जो होगा रास्ता वह आपको मिल रहा होगा इस प्लस डी वाला रास्ता इधर के लिए जा रहा होगा ठीक है अब लस्त डी वाला इसमें जाएगा न Χां यही मैं बो लह वूं सकेंड पॉइंट्क को द्यान में रखने यह वाला पांट देखो अभी इस चीज को द्यान समझो एक फिर से रिपीट कर देता हूं दिया हुआ है एवन नन निगेटिव और यहां पर हमने कंक्लूजन क्या निकाल लिया कि डी आई जो होगा वह भी नन निगेटिव होगा क्यूं क्यूंकि एपसलूट डिफरेंस राइट अब इसके के साथ एटू की दो पॉसिलिटी एवन सब्सक्राइट गितक्ते डिफरेंस और एवन माइनस डिफरेंस और सिर्क्त वाला हमेहाँ क्या होगा लेकिन पॉसा वाला क्या से निगेटिव हो崇म्ember यहाएथ तो गटने के तो पॉसिलिटी जनी ह्यां तो यह भीका नन निगेटिव इससे क्या होगा कि 18 Не इंगेटिव हुआ इस तरह चलता आएगा तो आपके पास एक एरे जो होगा वह मिल ही जाएगा यह आपका यह वाला कि अब यह नंन निगेटिव आपको कैसे अंसर फाइंड आट करने में मदद कर रहा वह समझो देखो अब आपको मल्टिपल अंसर वाला जो कर बात हैं आपके किये गई है तो मल्टिपल अंसर कब होगा जब किसी पॉइंट पे क्योंकि देखो आपका यही फ निगेटिव हुआ और यह वाला चले यह चला गए निगेटियम है तो अंसर वाला पॉसिबल यच नहीं वह रहे हैं तो मल्टिपल पॉसिलिटिज में पर होगी यह कि दोनुं अगर हमारा वैलिड हो गया और यह वैलिड मतलब क्या कि दोनुम नन डीटिव हो गया यह फॉर किसी भी पॉइंट पर जहांनों नन गेटिव होगो तो हमारे पास हमारा खेली खतम क्यों आप बोलोगे कि खेल खतम हो गया देखो इसको भी ट्री ही समझ लेंगे यहां पर एवन हुआ अब देखो यह वाला इदर ऑफ और ये एवन माइनस डी वाला है फिर इस से हो गया आपका यह मालो ए2 निखला ना यह आपका यह लीया से फोलने से जह ये अब देखो यहां पर देखो है बज़तीव यह में कि इस पॉइंट पे आपने कहा कि यह वाला भी स्ट्यमंन निगेटिव का यह देखो अ अग ऑन। और यहां पर यहीन नॉगेटिव हो गया तो इसके साते मिलस यहां पर जो आ रहा है क्योंकि 100 प्लस त्प्लस उसके सब तो यह वाला इसके बाद सब इधर साइड में फिर प्लस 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 होगा समझो तो यह आपका एक सेकेंड अंसर निकलेगा समझें यह चीज है तो आपको मोर देन वन अंसर हो गया तो यहीं पर आपको समझ जाना है कि भाई एक अगर दोनु जादा हो गया तो माइनस वन आपको प्रिंट कर देना ठीक है अब यही क्वेश्चन आपका इंपोर्टेंस है इसका नन नीगेटिव के लिए अगर यह नह चार्ट देना तो आपका अब आपको किस समय समझाता ओं पहला टेस्ट केश 1025 तो 1025 अब दूसरा टेस्ट किस क्या है 263 यह 263 पहले मैं इसको मनाता हम यह आपका डी है तो एग क्या हो पहला मैंने वन बोला एजिटी जाने वाला तो आगया अब एटू के लिए क्या है इसमें प्लस डी तो वन प्लस जीरो और वन माइनस जीरो देखो दोनों ऐसे ग्रेटर दन जीरो है लेकिन दोनों अलग अलग नंबर नहीं है वन ही है तो प्रॉब्लम नहीं होगा अब बोलोगा क्यों फ्रॉब्लम होगा तो एक ही नंबर ही तो आगे तो एक बन झाएगा ना वह तो यहां पर यह तू बन चुका हमारा ज़िए अ यह त्सक्री बनाने के लिए में इस टू को एड़ करना प्रिवियस अलमेंट वे तो अब 1 पलस 2 और 1-2 करो तो 1 फ्लस टू 3 और 1-2-1 निगेटिव को छोड़ देना है पॉजिटिव तो एक ही पॉसिबिटिव से एक निगेटिव हो गया पॉजिटिव ए अत्लिस्ट एक पॉजिटिव तो मैं नहीं बो अब 263 प्याते हैं तू में क्या है तू आपके पास आगया शिक्स में देखो टू प्लस शिक्स और टू माइनस शिक्स अपको यहां पे तो कि हमाना इसको हटाओ एट को लगाया ठीक है इस एट के साथ हब देखो थी एट थी 11 और एट थी माइनस करेंगे तो 5 तो आपको यहां पर दू एरे बन गए 11 और 5 यही में बोल ला था है यहां पर ट्री वेस में यही पोजटिव हो गया यह भी पोजटिव हो गया तो इससे यह वाला भी पार्ट चलते जाएगा पोजटिव पोजटिव एक अंसर और सेकेंड हो गया है तब हमारे पास दो एरे हो गया देखो तो ऐसे हो गया है तो टू एट 11285 अब दोनों के हिसाफ से डी निकालोगे तो आपको वही 263 आएगा जापका फॉर्मूला उसके हिसाफ से ठीक ता पो एक से जादा अंसर हो गया अब आगे कोई element है या नहीं को देखने क जर्वत ही नहीं है जैसी ऐसे दोनों element मुझे मिल गए positive यहां पर हटा दो माइनस बन प्रिंट करो बाहर निकल जाओ ख़तम कानी अपना ठीक है अब आपको मैं कोड दिखाता हूं समझगे आगे आपको logic test case से verify करा दिया अब logic पर कोड पर आता है कोड मैंने क्या किया VN औ अंसर में डाला क्यों क्योंकि वो तो ही दिया हुआ एक फ्लैग मैंने रखा कि कहीं पर duplicacy वाले दोनों greater than equal to zero ना हो जाए उसके लिए मिल गिया तो हटा दो फ्लैग फॉल्स होगा और निकल लेंगे अपना अंसर नहीं मिल रहा है तो first element से चेक करना है तो यह क्या करना अब दोनों को मैंने चेक कर लिया कि greater than equal to zero है greater than equal to zero है और not equal to है जो कि यहां पर आया था आप देखो दोनों के इसमें बन बन आ गया दोनों equal to है तो आपको अलगी कहा रहा एक ही अरे हो नहीं है ना मैंने बोला वन वन टू इसमें वन वन टू तो कोई दिक्कत नहीं सबसें मैं तो साइम है ठीक इसकेस में आपको अब consider करना होगा तो not equal to है मतलब कि यह वाला केस चला गया तो फ्लैग फॉल्स किया ब्रेक किया और यहां पर बाहर निकल गया अगर नहीं होगा यह चीज तो answer में आपका क्या होगा maximum मैंने रखा अब simply इसको चाहो तो जो भी greater than zero उसको रख लो ठीक है अब फिर बोलो कि दोनों negative क्यों नहीं होगा मैं पहली बता चुका प्लस डी है तो negative नहीं होगा तो मैंने मैक्स वाला यह कर लिए अब यहां पर देखो different तरीकेस कर आगया तो मारे पास फ्लाइग में true होगा जो कि यहां पर निस्लाइज किया था और यहां पर आपको अरे को प्रिंट कर देना और कुछ नहीं नहीं तो आपको समझ में आ गया होगा और मेरा code explanation logic सब्स्क्लियर होगा आपको अगर कोई डाउट बचता है तो नहीं चैनल प झाल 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